हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं rajcomics में बांकेलाल सीरीज का अगला कॉमिक विशेषांक Vikram Aur Vetal. संजय गुप्ता पेश करते हैं हास्य सम्राट बांकेलाल का हास्य कॉमिक विशेषांक Vikram Aur Vetal. बांकेलाल, यदि जानते हुए भी तूने इस प्रश्न का उत्तर गलत दिया तो तेरे राजा विक्रम सिंह की खोपड़ी दो टुकड़ों में विभाजित हो जाएगी। <laughs> फिर तो मैं उत्तर गलत ही दूंगा। <laughs> एक दिन बांकेलाल को पता चला कि वन में चमड़ केतु नाम का राक्षस आया हुआ है जो अपने पैने नाखूनों से शिकार का एक एक बूंद रक्त भी निकाल देता है। क्यों ना मुच्छड़ को चमड़ केतु के पास भेज दूं। अभी बाकी ये सोच ही रहा था कि अरे ये त्रिशूल यहाँ कौन गिरा गया, शायद किसी साधु सन्यासी का गिर गया होगा। क्यों ना महाराज से जाकर कह दूं कि महाराज ये शंकर भगवान का त्रिशूल है, उस दुष्ट राक्षस चमड़ केतु का वध इसी के, इसी से राजा के हाथों होना तय है। फिर शीघ्र ही महाराज वो रही चमड़ केतु की गुफा। अब महाराज चमड़ केतु के नुकीले पंजों से नहीं बचेंगे, उसके बाद विशालगढ़ का सिंहासन मेरा। <laughs> आ! ये चीख तो महाराज की ही है। इसका मतलब कि मेरी योजना सफल हो गई, मुच्छड़ मारा गया। <laughs> किंतु बांकेलाल, दुष्ट चमड़ केतु मारा गया, किंतु मैंने तो आपके चीखने का स्वर सुना था। हाँ बांकेलाल, पहला वार तो चमड़ केतु ने ही मुझ पर किया था, जिससे मेरे बाजू पर तीन खरोंच बन गई और मेरी चीख निकल गई थी। किंतु फिर मैंने शंकर भगवान के त्रिशूल से उसके जीवन का अंत कर दिया। राक्षस मरते मरते कह रहा था कि उसका अंत उसी त्रिशूल से होना था। राक्षस के मरते ही त्रिशूल भी गायब हो गया, किंतु वो त्रिशूल तो मुझे राह में पड़ा मिला था। इसका मतलब वो सचमुच शिवजी का ही त्रिशूल था, जिसे उन्होंने जानबूझकर राक्षस के वध के लिए मेरे रास्ते में गिराया था। उसी शाम बांकेलाल के हाथ लगी वह प्राचीन पुस्तक। बांकेलाल ने उसका अध्ययन किया। पुस्तक पढ़ते पढ़ते एकाएक बांकेलाल प्रसन्नता से उछल पड़ा। वो मारा पापड़ वाले को। चल बेटा बांकेलाल, वेताल को सिद्ध करने, जो करेगा तेरी मनोकामना पूर्ण। <laughs> बांकेलाल शमशान में आकर पुस्तक में लिखी विधि के अनुसार वेताल को सिद्ध करने लगा। खाट पे खाट, उस खाट पे आठ, आठ पे साठ, मैंने पढ़ा पाठ, नाड़े की गांठ, गांठ पे गांठ, लोहे का जाल, लकड़ी की ढाल, मृग की छाल, तबले की ताल, प्रसन्न हुआ वेताल। <laughs> आंवले का चूड़, कर मनोकामना पूर्ण, खारा ई सौत, तू चाहे राजा की मौत, ए हवा थम जा, तू बिल्कुल ठीक समझा, घोड़ा अड़ा, अब तू हो जा फौरन खड़ा। <laughs> ज्यों का त्यों पर क्यों? <laughs> क्योंकि घास में उगी खरपतवार में होऊंगा तेरे कंधे पर सवार। बांकेलाल, आज के बाद आता कल, अब तू यहाँ से चल। <laughs> मैं हाथ मलता हूँ और यहाँ से चलता हूँ। <laughs> बांकेलाल, ये नहीं सपना सुनाऊं, मैं एक सच्ची घटना ध्यान से सुन और सोचना बुन।
तुनतुना, जल्दी सुना। <laughs> विशालगढ़ से दूर एक और राज्य है सुल्तानगढ़। तांत्रिक सम्राट तंबूनाथ, मेरे जीवन का एक ही लक्ष्य है विक्रम सिंह को मारकर विशालगढ़ पर कब्जा। <laughs> राजा सुल्तान सिंह, मैंने पाव भाजी तलवार की प्राप्ति हेतु पाव भाजी यज्ञ आरंभ कर दिया है। ये यज्ञ पूर्ण होते ही पाव भाजी देवता की तलवार आपके हाथों में होगी और शत्रु का सिर आपके पाँव में। <laughs> बस, जब तक मैं मना ना करूँ, आप यज्ञ की आहुति में डालने के लिए पाव भाजियों के पतले यहाँ भिजवाते रहें। <laughs> पाव भाजी बनवाने के लिए मैंने एक हलवाई बैठा रखा है तो मैं पाव भाजी की कोई कमी नहीं होगी। और हाँ यज्ञ में डाली गई पाव भाजियों की आहुतियों के बाद जो पत्तल बचेंगे, आपको या राज परिवार को उन्हें चाटकर ही साफ करना होगा, अन्यथा यज्ञ का फल प्राप्त नहीं होगा। <laughs> तुम घबराओ नहीं, अगर मैं इतने सारे पत्तल नहीं चाट सका तो अपने पूरे खानदान से चटवाऊंगा। पूरा खानदान भी नहीं चाट सका तो फिर बाकी के पत्तल अपनी ससुराल भिजवा दूंगा चटवाने के लिए। बस तलवार जल्दी से जल्दी मिलनी चाहिए। इधर बेताल ने बांकेलाल को कहानी सुनानी आरंभ की। बांकेलाल, दुर्दशा नामक नगर में एक वीर युवक रहता था। उसका नाम था चक्रपाणी। उसका भुट्टों का व्यापार था। उसके भुने हुए भुट्टे दूर दूर तक प्रसिद्ध थे। चक्रपाणी के तीन भाई और थे। तीनों एक से बढ़कर एक थे। कोई चने बेचता था, कोई मूंगफली तो कोई रेवड़ी। चारों भाइयों की कीर्ति दूर दूर तक फैली थी। दुर्दशा के राजा बुद्धिदर्शी की एक पुत्री थी, राजकुमारी चतुरा। राजा उसका विवाह उन चारों भाइयों में से किसी एक के साथ करना चाहता था। उसने उन चारों की बुद्धि बल की परीक्षा लेने की सोची। उन्हें महल बुलवाया और कहा, जाओ उत्तरांचल पर्वत को तोड़ डालो। तुम में से जो उसे तोड़ डालेगा उसका विवाह मैं राजकुमारी चतुरा से करूंगा। चारों भाई उत्तरांचल पर्वत पर पहुंचे। पर्वत तो बहुत ऊंचा है, बड़ा भाई होने के नाते पहले मैं इसे तोड़ूंगा। जल्दबाजी मत करो बड़े भैया, मुझे पावभाजी देवता का वरदान मिला हुआ है कि किसी भी कठिन कार्य को जब मैं पूरा नहीं कर पाऊँ तो वो आकर मेरी मदद करेंगे। मैं उनका आह्वान करता हूँ, तब तक तुम प्रतीक्षा करो। चक्रपाणी खुद राजकुमारी चतुरा से विवाह करना चाहता है। इससे पहले कि वो पावभाजी देवता की मदद से उत्तरांचल पर्वत को तोड़ डाले, हमें ही इसे तोड़ डालना चाहिए। पर्वत तो ना टूटा, किंतु पर्वत तोड़ने का प्रयास करते तीनों भाइयों की वहीं मृत्यु हो गई। फिर एक दिन चक्रपाणी पावभाजी देवता की तलवार लेकर वहां पहुंचा तो ओह, ये तीनों कंकाल मेरे भाइयों के ही हैं। अपने भाइयों की मृत्यु से दुखी चक्रपाणी ने पर्वत को नहीं तोड़ा, किंतु क्रोध में भरकर उसने तलवार को उस पर्वत के सीने में घोंप दिया। देवता पावभाजी की तलवार करामाती थी। वह अपने लक्ष्य का सीना अवश्य भेद देती है। वह पर्वत को चीरकर दूसरी ओर जा निकली जहां उत्कल नामक नदी बहती थी। फिर क्या था, उस स्थान से जल की मोटी धारा बह निकली। राजा बुद्धिदर्शी को पता चला तो वो बहुत प्रसन्न हुआ और उसने अपनी पुत्री अपनी पुत्री का हाथ चक्रपाणी के हाथ में दे दिया। इतना वृत्तांत कहकर वेताल चुप हो गया।
फिर बोला, बाकेलाल, अब मना ना जश्न, मैं पूछूँगा प्रश्न, गिरेगी झोपड़ी, सही उत्तर ना दे पाया तो फटेगी तेरे राजा की खोपड़ी। मुच्छड़ की खोपड़ी? वाह, फिर तो मैं गलत उत्तर ही दूँगा। हाँ बता बाकेलाल, राजा बुद्धिदर्शी ने तो चारों भाइयों को पहाड़ तोड़ने को कहा था। चक्रपाणी ने तो पहाड़ भी नहीं तोड़ा, फिर भी राजा ने उससे अपनी बेटी का रिश्ता क्यों जोड़ा? बाकेलाल पुत्र, अगर दिया ना सही उत्तर तो गिरेगी झोपड़ी और फूटेगी तेरी राजा की खोपड़ी। हम्म। इसका सही उत्तर ये है क्योंकि उस पहाड़ के कारण उसके तीनों भाइयों की जान गई थी, इसलिए अब वो उसे तोड़कर राजकुमारी से विवाह नहीं करना चाहता था। सुनो वेताल, दरअसल राजा को प्यास लगी थी, वो पहाड़ तोड़वाकर नदी के जल में अपनी प्यास बुझवाना चाहता था, और ये बिल्कुल सही जवाब है। बाकीलाल, तूने कुछ नहीं तला, ले मैं चला। वेताल भाई, मुझे गलतफहमी हुई है, मेरा जवाब गलत है, विक्रम सिंह की खोपड़ी को टुकड़े टुकड़े कर दे कमबख्त। मगर वेताल तो गायब हो चुका था। वेताल ने कहा था कि उसकी कहानी में छुपी होगी मुच्छड़ को मारने की योजना। <laughs> मैंने उस योजना को ढूंढ लिया है, लेकिन उसके लिए पहले मुझे पहुंचना है दुर्दशा, क्योंकि वेताल की कथा के अनुसार पाव भाजी देवता की तलवार आज भी उत्तरांचल पर्वत के सीने में धसी है। मुझे वही करामाती तलवार प्राप्त करनी है जो मेरे शत्रु को नेस्त नाबूद कर सकती है। <laughs> तांत्रिक तंबूनाथ के यज्ञ में भी तेजी आती जा रही थी। और पाव भाजी लाओ, पिछली पाव भाजी में नमक कम था और मिर्ची ज़्यादा। हलवाई को जाकर कहो कि नमक की मात्रा ठीक करे। हैं, किंतु तांत्रिक सम्राट, तुम तो पाव भाजी देवता को अर्पित कर रहे हो, उसमें नमक कम होने का पता तुम्हें कैसे लगा? मैंने प्रसाद खाकर देखा था महाराज। ओह, किंतु तुम्हारे पाव भाजी देवता कब तक प्रसन्न होंगे? बहुत शीघ्र, बहुत शीघ्र। राजा विक्रम सिंह बहुतों से बच गया, इस बार तू मेरे हाथों से नहीं बचेगा। हम्म, प्रसन्न हो, प्रसन्न हो। इधर बांकेलाल पूछता पाछता आ पहुंचा दुर्दशा में। उस घटना के कई बरस बीत जाने के बाद राजा दुर बहुत बुद्धिदर्शी की मृत्यु होने पर दुर्दशा भी अब विशालगढ़ की ही सीमा में आ गया। ये वही नदी है जो पावभाजी देवता की तलवार के वास्ते छूट निकली थी, और ये रहा उत्तरांचल पर्वत। मगर पर्वत में धसी कोई तलवार तो दिखाई नहीं पड़ रही, किंतु तलवार वहीं होनी चाहिए जहां से जल की धारा प्रस्फुटित हो रही है। मुझे पेड़ों के झुरमुट पर जाकर देखना चाहिए। हम्म, करता जा, पौड़ी पौड़ी चढ़ता जा। ये रही तलवार। <laughs> अब इसे बाहर निकालता हूँ। <laughs> ओह, ये तो निकल ही नहीं रही। मैं तो सोच रहा था इसे आसानी से निकाल लूँगा, लेकिन इसे निकालना तो पड़ेगा ही। कबखत वेताल ने इसे बाहर निकालने का तरीका तो बताया ही नहीं। बाकेलाल निकटवर्ती गांव में गया और पूरी तैयारी के साथ वहां पहुंचा। मैं हाथी की ताकत से पाव भाजी की तलवार को बाहर खींच निकालूंगा। हाँ हाँ। बाकेलाल ने रस्सी का एक सिरा हाथी की पूंछ से और दूसरा सिरा तलवार की मूठ पर कसकर बांध दिया। अब निकल जाएगी तलवार। <laughs> चल मेरे हाथी, ओ मेरे साथी, चल ले चल तलवार को खींच कर। खचाक! ओह, ये स्वर कैसा लगता है, तलवार निकल गई है। ओह, ये क्या? मैं तो सोच रहा था कि तलवार निकल गई, किंतु ये स्वर तो हाथी की पूंछ निकलने का था। मैं पुछ मुंडा हो गया। अब मैं अपने शरीर पे बैठी मक्खियाँ कैसे उड़ाऊंगा?
बांकेलाल को भी आ गया ताव। तलवार तो मैं प्राप्त करके रहूँगा। जय भोले शंकर। और ओह, तलवार बाहर निकल आई। खचाक। अरे, जो तलवार मेरे खींचने से भी नहीं निकली, वो इसके खींचने से कैसे निकल आई? तभी एक आकाशवाणी गूंज उठी। बांकेलाल, ये तलवार तभी बाहर आनी थी जब इसे हाथी की पूर्ण की मदद, हाथी की पूंछ की मदद से कोई सदाचारी मानव जय भोले शंकर कहकर खींचता। और ये तीनों बातें मैंने पूर्ण कर दी। बांकेलाल ने तलवार उठा ली। जय हो पाव भाजी देवता की। तलवार उठाते ही कमर में म्यान अपने आप प्रकट हो गई। तलवार के बाहर आते ही जलधार भी रुक गई और जो नदी वहाँ बन गई थी वो भी सूखने लगी। ये विशाल नदी तो सूखती जा रही और ये क्या, नदी में तो पूरा शहर डूबा था जो बाहर आ रहा है। नदी सूख गई और नगर दिखने लगा। मकानों से बाहर आ गए लोग। तुम्हारे कारण ही नदी सूखी है और हम लोग शाम से मुक्त हो पाए। बांकेलाल, मैं हूँ चक्रपाणी। मैं भी अपनी पत्नी के साथ इस नदी में डूब गया था, किंतु अब मेरे भाई भी जीवित हो गए हैं। मैं तुम्हारा उपकार कभी नहीं भूलूँगा। दरअसल इस नगर को डबोली देवता का श्राप मिला हुआ था, इस जिसके कारण ये डूब गया था, किंतु अब तुम्हारे कारण श्राप टूट गया। उसके बाद बांकेलाल वहाँ से चल पड़ा। यहाँ जो हुआ उससे मुझे कोई मतलब नहीं, मुझे तो इस तलवार से मतलब है। इस तलवार की यह विशेषता है कि ये अपने लक्ष्य को अवश्य भेद देती है और मेरा लक्ष्य है राजा विक्रम सिंह का सीना। हाँ हाँ। बांकेलाल के लिए महाराज को उस खंडहर में लाना कोई मुश्किल काम नहीं था। बांकेलाल, कहाँ है शंकर भगवान की वो मूर्ति जो तुम्हारी आंखों के सामने इस खंडहर में भूमि फाड़ कर प्रकट हुई है? अंदर तो चलिए महाराज, अभी शंकर भगवान के दर्शन करवाता हूँ, सीधा परलोक भेजकर। महाराज वो देखिए, वो रही शंकर भगवान की मूर्ति। <laughs> मुझे तो दिखाई नहीं पड़ रही बांकेलाल। गौर से देखिए महाराज, मूर्ति वहीं पर है, अवश्य दिखेगी। <laughs> मुझे तो नहीं दिख रही। और अब देखी खचाक, ओ उड़प्पादी के होगा बांकेलाल, दुष्ट शैतान, एक ही कत्ताई। मैंने तो कुछ नहीं किया महाराज, जो किया है तलवार ने किया है। <laughs> तलवार मोटे की तोन तक लंबी होकर आर पार हो गई है। विक्रम सिंह कटे वृक्ष सर नीचे गिर पड़ा। महाराज के नीचे गिरते ही पावभाजी देवता की तलवार भी गायब हो गई। <laughs> यानी यानी कि विक्रम सिंह का हो गया राम नाम सत्य। <laughs> मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा, पर इसके चेहरे पर मक्खियां मंडरा रही हैं। मक्खियां सबके चेहरे पर ही मंडराती हैं। वो मारा पापड़ वाले को। <laughs> मूछें खींचने पर भी ये नहीं करा रहा, ये मर चुका है। आज हो ही गई आखिर मेरी योजना सफल। प्रसन्नता के मारे बांकेलाल सिर के बल खड़ा हो गया। अब विशालगढ़ का राज सिंहासन मुझसे दूर नहीं। <laughs> लेकिन विशालगढ़ वालों को क्या बहाना बनाऊंगा, कोई भी बहाना बना दूंगा। चलो महल वापस। <laughs> महल पहुंचने पर ही जैसे ही दरबार ने द्वार खोला, ये लो द्वार खोलने का इनाम। कमाल है, थोड़ी देर पहले महाराज ने भी खुश होकर मुझे एक थैला अशर्फियाँ दी हैं और अब आप भी दे रहे हैं, आखिर बात क्या है? हम्म। आगे जा चुका बांकेलाल रथ को वापस मोड़ कर ला। क्या क्या कहा तुमने, जरा फिर से तो कहो। हाँ, थोड़ी देर पहले महाराज ने भी मुझे प्रसन्न होकर अशर्फियों की थैली दी है।
ही ही महाराज ने? कहाँ है महाराज? महाराज वो रहे बाग में। नहीं, ये महाराज नहीं हो सकते, मेरी आंखों को धोखा हो रहा है। बांकेलाल पास जाकर देख। कचर कचर, वाह क्या मीठा अमरूद है, हे चबड़ चबड़। ये तो पास से भी मनुष्य मुच्छड़ी है। तो फिर मैंने जिसे मारा वो कौन था? आओ आओ बांकेलाल, लो तुम भी अमरूद खाओ। पर आप खंडहर से कब लौटे महाराज? कौन सा खंडहर बांकेलाल? मोटे को तो खंडहर के बारे में भी कुछ नहीं पता, ये कैसा रहस्य है? घबराया बांकेलाल अमरूद खाकर वापस खंडहर में पहुंचा तो विक्रम सिंह का शव इतनी जल्दी तो चील कौए नहीं खा सकते। चील कौओं के बाद कुत्तों की बारी आनी थी, कुत्ते भी इतनी जल्दी सारी हड्डियां नहीं खा सकते, तो फिर शव गया कहाँ? बांकेलाल ने दौड़ाया घोड़ा। कमबख्त बेताल तो कहता था कि उसकी कहानी में विक्रम सिंह की मृत्यु का रहस्य छुपा है। रहस्य तो मैंने ढूंढ लिया, किंतु मुच्छड़ मरा क्यों नहीं? बांकेलाल वापस शमशान पहुंचा। बेताल बेताल, हुत तु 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 कहाँ है तू? तुरंत ही बेताल बांकेलाल के कंधों पर प्रकट हो गया। हम्म, हम्म, बांकेलाल मुझे भाग गया तू, क्योंकि फिर आ गया तू। <laughs> अकल के कच्चे बेताल के बच्चे, जाके हवा खा, पर सामने आ। मैं हवा नहीं खाऊंगा, मैं सामने नहीं आऊंगा, क्योंकि गीत में बेसिर पैर के गाता हूँ, कहानी में पद्दी पर चढ़कर ही सुनाता हूँ। <laughs> बीत गई मेरी जवानी, मुझे नहीं सुननी तेरी कहानी। वस्तु मरेगी तो सड़ेगी बांकेलाल, कहानी तो तुझे अब सुननी पड़ेगी। अब मैं कहाँ जाऊँगा, तू सुनने नहीं आएगा तो मैं सुनाने आऊँगा। बेटे बांकेलाल, एक योजना तो विफल हो ही चुकी है, कहानी सुन ले, वरना ये नाराज़ हो गया तो दूसरी योजना से तू वंचित रह जाएगा। ठीक है भैया, अब बन गया हूँ शमशानी, चल सुना कहानी। <laughs> बांकेलाल, टूटेगी झोपड़ी यदि कहानी का जवाब सही न दिया तो फूटेगी तेरे राजा की खोपड़ी। <laughs> फिर तो मैं गलत जवाब ही दूंगा। <laughs> बाकी ध्यान से कहानी सुन और अपनी योजना बुन। उधर तांत्रिक तंबूनाथ का यज्ञ पूरा हो गया। ओहो, यज्ञ कुंठे से डकार की ध्वनि गूंज रही है, इसका मतलब यज्ञ संपन्न हो गया। डकार। तभी वहां प्रकट हो गई एक तलवार। पाव भाजी देवता की तलवार प्रकट हो गई। तो फिर मैं युद्ध का ऐलान करता हूँ। <laughs> जरा ठहरे महाराज, ये तलवार तो खुरदरी है। गूंज उठा वह स्वर, तूने कम नमक और ज़्यादा मिर्ची वाली पाव भाजी खिलाकर मेरा गला खराब कर दिया और मैं अमृत कुंड के अमृत से गरारे करने चला गया। लौटने में देर हो गई तो प्रसन्न होने में भी देर हो गई। इस बीच इस तलवार का प्रयोग किसी और ने कर लिया। होड़प्पा दी की कसूर। <laughs> क्या? अब ये तलवार सब्जी तो काट सकती है किंतु किसी की गर्दन नहीं। होड़प्पा दी किस की कसूर, चंगा होड़प्पा चल देंगा। तू तो जूते खाने लायक है, तूने पहले चक्कर क्यों नहीं देखी वाह जी? अब चक्कर देख लूंगा। अब से तेरा क्या मतलब है? अब मैं शुरू करूंगा लस्सी यज्ञ, जिससे प्रसन्न होगा गदर्प।
गदर्भ के विष की कहीं कोई काट नहीं है। जल्दी से भगोना मथनी, दही, दूध, शक्कर इत्यादि मंगाए महाराज, ताकि लस्सी यज्ञ आरंभ किया जाए। वेताल भी बाकेलाल को कहानी सुनानी आरंभ कर चुका था। बाकेलाल, बहुत समय पहले की बात है। गधर्वपुरी में गधर्व मानवों का राजा था, राज्य था। गधर्वपुरी का राजकुमार गदर्भ बुद्धि अपने राज्य में सबसे अधिक समझदार था। लोगों के काम में हाथ बांटने में उसे आनंद प्राप्त होता था। गदर बुद्धि को बहुत भूख लगती थी। भूख उसे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं थी। उसका प्रिय आहार था हरी और नर्म मुलायम धूप। चबड़ चबड़। उस दिन गदर्भ बुद्धि को बहुत भूख लगी थी। संयोग से उस समय धूप के मैदान में सींगा सर्प जल खुम्बी विश्राम कर रहा था। सर्प को अपनी प्रियतमा कमल ककड़ी की प्रतीक्षा थी। भूख से व्याकुल गदर्भ बुद्धि धूप के साथ साथ जलकुंभी सर्प को भी चबा गया। जलकुंभी विषैला न था, इसलिए गदर्भ बुद्धि को इस संयोग का पता ही न लगा। जलकुंभी की प्रियतमा कमल ककड़ी प्रियतमा से मिलने वहाँ पहुँची तो उसे वह कहीं दिखाई न पड़ा। प्रियतम कुंभी, मुझे आने में थोड़ा विलंब हो गया। माताश्री कहने लगी कि जहाँ भी जाना है लस्सी पी के जाना, किंतु मैं ऐसे ही चली आई। <laughs> क्योंकि लस्सी तो हमने साथ ही पीने का वायदा किया था। मुझे पता है कि तुम मुझसे नाराज़ होकर यहीं कहीं छिपे हो। अब सामने आ भी जाओ ना प्रियतम। किंतु तभी घास पर रक्त चिन्ह देखकर कमल चौंक पड़ी। वहीं उसे मिली गड़वी। अरे, जादुई गड़वी जिसमें लस्सी बनाते हैं। दही मथने के लिए मथनी और शक्कर भी गिरे पड़े हैं। अवश्य मेरे प्रियतम के साथ कोई अहित हो गया है। थोड़ा और खोजबीन करने पर उसे वहाँ गधे की लीद में अपने प्रियतम के अस्थियों के अवशेष भी पड़े मिल गए। ओह, यह दुष्टकार अवश्य किसी गंधर्व का है। हिस फुस फुस्सी। क्रोध में थर थर कांपती सर्पनी गदर्भ बुद्धि के खुरों का पीछा करती हुई उसके कक्ष तक जा पहुँची और हत्यारे, तू नहीं मेरे प्रियतम का वध किया है, अब तू भी नहीं बचेगा। किंतु मैंने किसी का वध नहीं किया। तू हरी धूप के साथ मेरे प्रियतम को भी खा गया, अब तू नहीं बचेगा। ओह, इसलिए मुझे खट्टी डकारें आ रही थी, <laughs> किंतु यह अनजाने में हुआ। मेरे प्रियतम ने मुझे जादुई गड़वी में लस्सी बनाकर पिलाने का वायदा किया था। जादुई गड़वी में मथनी चलाने पर लस्सी अपने आप बनती है। लस्सी पीने के बाद ही हम विवाह कर सकते थे, किंतु वादा टूट गया। किंतु वास्तव में तो जलखुम्बी उसे लस्सी पिलाकर अपने वश में करना चाहता था। इस रहस्य का पता सरपनी को नहीं था। अब मेरी आत्मा तेरे शरीर में जाकर तुझसे भयानक प्रतिशोध लेगी। नहीं! देखते ही देखते गदर्भ बुद्धि के भी सींग निकल आए और उसकी शक्ल सर्प जैसी हो गई। आज से तू गदर्भ नहीं, विषैला गदर्भ कहलाएगा। <laughs> तू अपने परिजनों को डस लेगा। हिस आ! क्रोधित सर्पनी ने गदर्भ को माध्यम बनाकर संपूर्ण गदर्भ लोक का खात्मा कर डाला। कहते हैं, आज भी गदर्भपुरी में गदर्भ जीवित घूमता और किसी को भी देख ले तो उसे डसे बिना नहीं रहता। टैचू हिस।
बांकेलाल, गदर्भपुरी की पहचान है शमशान जैसा वातावरण, आसपास बिखरी पड़ी हड्डियाँ व खोपड़ियाँ, जगह जगह पर लगे मकड़ी के जाले, उड़ते चमगादड़, सांप, बिच्छू, कनखजूरे। <laughs> बांकेलाल, अब और ना सता, जल्दी बता। कहते हैं मीठी लस्सी पीने से आलस व नींद आती है, किंतु जलकुंभी को नींद कैसे आ गई, जबकि उसने तो लस्सी पी भी नहीं थी। अगर तूने इस प्रश्न का उत्तर जानते हुए भी सही न दिया तो तेरे राजा की खोपड़ी दो टुकड़ों में बढ़ जाएगी। मनुष्य की मृत्यु का प्रश्न हो तो उत्तर तो मैं सही दे ही नहीं सकता। हम्म। सही जवाब तो यह है कि वो रात को नहीं सोया होगा, इसलिए उसे दिन में नींद आ गई होगी। और गलत ये जो मैं बेताल को बता रहा हूँ। सुन बेताल, जलकुंभी सर्प को नींद इसलिए आ गई क्योंकि उसे लगी थी बहुत प्यास। उसने अपनी प्रियतमा की काफ़ी देर प्रतीक्षा करने के पश्चात क्रोध में भरकर खुद ही लस्सी बनाकर पी ली और फिर बर्तन भांडे धोकर अपनी प्रियतम की प्रतीक्षा करने लगी। वह तो ना आई, परंतु नींद आ गई और नींद में वो खा गया, खाया गया। और ये जवाब सही है। मैं चला। अरे कमबख्त, सही कैसे हो गया? मैंने जवाब तो गलत ही दिया है। चला गया कमबख्त, यहाँ भी दाल नहीं गल रही। गलत जवाब भी सही हो जाता है, किंतु इस बार बेताल की कहानी में से जो योजना मैंने बनाई है उससे मुच्छड़ विक्रम नहीं बचेगा। किंतु ये गदरपुरी है कहाँ पर? बेताल ने गदरपुरी की पहचान बताई तो थी कि वो शमशान जैसा दिखता है, आसपास बिखरी पड़ी हैं खोपड़ियाँ व हड्डियाँ, जगह जगह पर लगे मकड़ी के जाले, किटिर किटिर, अबे यही है। उड़ते चमगादड़, किंच किंच, अबे यही है। हम्म। सांप बिच्छू हिस्स अबे यही है। और कौन? खजूरे भी वहाँ हैं। खुजुर खुजुर ही ही बाकेलाल हुण तेरा की होगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं Vikram Aur Vetal के दूसरे और अंतिम भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।